नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। और आज हम बात करने वाले हैं पैरामेडिकल कॉलेज के बारे में। जितने भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं पैरामेडिकल कोर्स करने के लिए, चाहे वो कोई सा भी पैरामेडिकल कोर्स हो, अगर आप इंटरेस्टेड हैं करने के लिए तो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट बताएंगे कि किस तरीके से आप एक पैरामेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले कौन कौन से बातों को ध्यान में रखना चाहिए। और ये सारे बातें जो हम आपको बताएंगे वो सारे के सारे पॉइंट्स जो है इस पैरामेडिकल कॉलेज के माध्यम से आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगा। तो हम बात करने वाले हैं Om Prakash Pandey college of paramedical and sciences के बारे में। और ये आपका जो है डिस्ट्रिक्ट सोनभद्र में रॉबर्ट्सगंज में जो है उपस्थित है, उत्तर प्रदेश में। तो सबसे पहली चीज़ तो हम डिस्कशन कर लेते हैं कि जो पैरामेडिकल कॉलेजेस होते हैं इसमें पैरामेडिकल जितने कोर्सेस होते हैं, ये जो इम्पोर्टेंट कोर्स कराते हैं इसमें CMS, ED और उसके बाद DMLT और DNYS और उसके अलावा भी नर्सिंग असिस्टेंट का जो है आपको डिटेल में यहाँ पर बैनर दिखाई दे रहा होगा जिसके डिटेल यहाँ पर लिखा हुआ है। और हम पॉइंट्स जो क्लियर करने वाले हैं इसके बारे में वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरा समझ में आ सके। तो जो हम ध्यान में रखते हैं किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले वो है सबसे पहला चीज़ कैंपस। तो कैंपस बहुत मायने रखता है और इस कॉलेज का कैंपस बहुत ही अच्छा है और डिटेल में जानकारी आपको बाद में दूंगा, पहले मैं पॉइंट क्लियर कर लेता हूं। अगर कैंपस अच्छा है तो ही आप जब इतना समय यहां पर व्यतीत करेंगे तो आपका कैंपस भी बहुत बेहतर होना चाहिए। उसके बाद फैकल्टी, तो फैकल्टी क्या हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि फैकल्टी जो हमें पढ़ाएगा 2 साल के लिए चाहे 3 साल के लिए, तो वो फैकल्टी वेल ट्रेंड और वेल एजुकेटेड होना चाहिए ताकि हमें अच्छी शिक्षा मिल सके। तो फैकल्टी भी यहाँ पर बहुत ही बेस्ट है। इसके अलावा प्रैक्टिकल क्लासेस, थ्योरी क्लासेस और नोट्स वगैरह सारा कुछ लाइब्रेरी आपको यहाँ पर मिल जाता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए होता है। इसके अलावा कॉलेज की मान्यता की बात करें तो कॉलेज का मान्यता जो भी डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट या रजिस्ट्रेशन होता है वो मान्यता प्राप्त होना चाहिए ताकि उसके माध्यम से हम कोई भी किसी भी जगह पर आसानी से जो है जॉब प्राप्त कर सकें, ताकि हमारे लिए वो कैरियर के लिए फ़ायदेमंद हो। उसके अलावा अदर एक्टिविटीज़ जो कॉलेज के द्वारा किया जाता है वो भी होना बहुत ज़रूरी है। कई कॉलेज होते हैं जो अदर एक्टिविटीज़ पर ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन ये पढ़ाई के साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट होता है। खेलकूद, नाच गान, ये सारी चीज़ें भी एक्टिविटीज़ होती रहनी चाहिए। तो ये सारा कुछ भी यहाँ पर आपको आसानी से उपलब्ध हो जाता है। इसके अलावा जो है कॉलेज की सक्सेस हिस्ट्री की अगर हम बात करते हैं तो ये बहुत मायने रखता है कि आप किसी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो उसकी हिस्ट्री क्या है, सक्सेस हिस्ट्री कैसा है, तो इसके बारे में भी आप जांच पड़ताल करते हैं कि इस कॉलेज के माध्यम से निकले हुए स्टूडेंट को सफलता मिला है या नहीं मिला है। तो ये फुलफिल करता है प्लेसमेंट के माध्यम से। तो इसकी प्लेसमेंट की भी सक्सेस स्टोरी है जो आपको डिटेल में देखने को मिल जाएगा। मैं इमेज भी आपको बाजू में डाल करके दे रहा हूं ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके। डिटेल में भी हम बात करेंगे इसके बारे में। उसके अलावा जो है कॉलेज की फ़ीस की हम बात करते हैं तो बहुत मायने रखता है कॉलेज का फ़ीस। तो कॉलेज का फ़ीस जो होता है, एक बात मैं इंपॉर्टेंट आपको बता दूं, देखिए किसी भी कॉलेज का फ़ीस आप जो है कोशिश करते हैं कि कम से कम फ़ीस हो, ज़्यादा फीस कोई भी देना नहीं चाहता है। लेकिन एक बात इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं, अगर आपको फैसिलिटीज़ चाहिए किसी भी कॉलेज में, अगर कॉलेज का फ़ीस आपको ज़्यादा है, तो ये नहीं सोचना है कि कॉलेज का फ़ीस जो रहता है वो आपके ऊपर ही खर्च किया जाता है, चाहे वो कैंपस को लेकर के हो, फैकल्टी का जो पेमेंट होता है, चाहे जो भी खर्चा होता है पढ़ाई लिखाई में आपके ऊपर, वो सारा कुछ आपके फ़ीस के द्वारा ही किया जाता है। अब मैं एक उदाहरण देकर के आपको बता देता हूँ फ़ीस को लेकर के कि अगर जो दो कंपनी है, जैसे कि एक ऑडी या मर्सिडीज़ गाड़ी की कंपनी में हम लेते हैं, तो वो जो कंपनी होता है हमेशा अपना रेट जो है गाड़ी का फिक्स रखता है और हाई रखता है। क्यों रखता है? क्योंकि वो गाड़ी जो है एक क्वालिटी और फैसिलिटीज़ आपको देता है, इसलिए वो आप उसके पास जाएंगे कि इसका जो है हमें प्राइस कम करके दे दीजिए, वो बोलेगा नहीं भाई साहब हम प्राइस कम नहीं कर सकते हैं, जो प्राइस है करोड़ों की प्राइस है, अगर 1 करोड़ गाड़ी का प्राइस है वो 1 करोड़ में ही आपको देगा। क्यों दे रहा है? क्योंकि आपको 1 करोड़ का वहाँ पर फैसिलिटी और क्वालिटी भी वो गाड़ी मेंटेन करके आपको देता है। दूसरी चीज़ अगर हम बात करेंगे, केवल कंपेयर करने के लिए, किसी की बुराई करने के लिए, मारुति अल्टो लेने आप जाएंगे तो उसकी कीमत 4 लाख से 5 लाख तक होता है। तो उस रेंज में अगर आप गाड़ी ले रहे हैं तो उसकी क्वालिटी और फैसिलिटी भी उसी रेंज का होगा, ये बात आप मान लीजिए। तो इसी तरीके से कॉलेज के साथ है, तो कॉलेज को भी ध्यान में रखते हुए आपको फ़ीस डिसाइड किया जाता है, तो उस हिसाब से आपको फैसिलिटी भी मिलता है। अगर कम फीस दे करके किसी कॉलेज में आपने एडमिशन ले लिया, पता चले बाद में आपको फैसिलिटीज़ वहाँ पर मिल ही नहीं रहा है, और ज़्यादा फीस देते हैं तब भी आपको ध्यान रखना है कि जितना फीस आपने दिया है उसके अकॉर्डिंग वहाँ पर फैसिलिटी आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। जल्दी से हम जो है ये कॉलेज का वीडियो क्लिप देख लेते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि ये कॉलेज जो है OPP paramedical college, Om Prakash Pandey paramedical college जो है, ये कॉलेज ही बेस्ट आपके लिए क्यों है, इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला चीज़ तो अप्रूवल की अगर हम बात करेंगे तो ये कॉलेज जो है पैरामेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से मान्यता प्राप्त है। उसके अलावा जो है ये पैरामेडिकल एजुकेशन ट्रेनिंग काउंसिल से भी मान्यता प्राप्त कॉलेज है। उसके अलावा ये फेडरेशन जो है college federation of skill development से जो है मान्यता प्राप्त है, और इसके साथ साथ जो है नीति आयोग से जो है इसको रजिस्ट्रेशन मिला हुआ है। इसके साथ साथ MCI letter का प्रूफ कॉलेज भी है ये, और इसके साथ साथ UGC letter proof college भी है। तो ये सारी चीज़ अप्रूवल के बारे में हम बात कर रहे हैं इस कॉलेज के, ठीक है। और WHO की जो भी गाइडलाइन है उसको भी ये कॉलेज जो है फुलफिल करता है। इसके साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का जो नियम है उसका भी ये कॉलेज पालन करता है, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का जो शिक्षा के नियमों का भी ये कॉलेज जो है पालन करता है। और इस कॉलेज में अगर आप अप्रूवल और डिग्री जो आपको मिलेगा तो वो भी जो है वैलिड होगा और मान्यता प्राप्त होगा, ठीक है। और ये कॉलेज जो है बाकी किसी भी अदर कॉलेज जो होते हैं उनकी तरह बिल्कुल भी नहीं है, और ये आप कॉलेज में जाकर के जब आप विजिट करेंगे तो ये सारी जानकारी भी आपको मालूम चल जाएगा। एजुकेशन की अगर हम बात करेंगे तो वेल ट्रेंड जो एक्सपीरियंस टीचर हैं वो भी आपको यहाँ पर अवेलेबल होंगे। तो पिक्चर के साथ साथ भी आपको क्लियर होता जाएगा, ताकि मैं पिक्चर आपको दिखा रहा हूँ उससे आपको समझ में आ जाएगा। डॉक्टर्स डिग्री और मास्टर डिग्री होल्डर टीचर भी आपको अवेलेबल हैं और समय समय पर आपको सेमिनार के माध्यम से बाहर से भी जो वेल ट्रेंड टीचर होते हैं वो भी आपको सेमिनार के माध्यम से टॉपिक को क्लियर करेंगे। उसके बाद नोट्स भी आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों माध्यम से आपको समझाया जाएगा, ठीक है। और अपडेटेड जो भी स्टडी मटेरियल होगा कॉलेज के द्वारा आपको दिया जाएगा। और सैटरडे और संडे को डाउट क्लासेस भी है, एडिशनल सर्टिफिकेट भी आपको मिल जाते हैं। 6 मंथ का हॉस्पिटल ट्रेनिंग कोर्स पूरा होने के बाद आपको मिलेगा। और 8-8 हेल्थ कैंपस जो है आपको हर साल आपको मिल जाएगा इसमें, और हॉस्पिटल का विजिटिंग भी रहेगा इसमें, ठीक है। तो ये सारी चीज़। और एक चीज़ और मैं इसमें इंक्लूडेड करना चाहता हूँ कि जो जैसे कि अभी कोरोना काल चल रहा है तो इसमें क्या है, स्टूडेंट अगर घर में बैठा हुआ है तो उसको डिजिटल क्लासेस की फैसिलिटी भी मिलना बहुत ज़रूरी है। तो ये भी कॉलेज आपको जो है देगा, ताकि डिजिटल क्लासेस के माध्यम से आप घर में अगर बैठे हैं, कॉलेज नहीं जा पा रहे हैं, फिजिकल अटेंडेंस आपकी नहीं हो रही, तो घर में बैठ करके भी आप आराम से अध्ययन कर सकते हैं। तो उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम बात करेंगे तो ये स्ट्रक्चर जो है कॉलेज की बिल्डिंग आप देख रहे होंगे साइड में मेरे, ठीक है। तो कैंपस 6 एकड़ में है, तो बहुत बड़ा कैंपस आपको मिलने वाला है इसमें। और उसके अलावा मॉड्यूलर जो क्लासरूम है वो वाइट स्मार्ट बोर्ड के साथ आपको मिल जाते हैं, ठीक है। और वाईफाई वाला कैंपस है, और भी अच्छी बात है। और कॉलेज का प्रैक्टिकल लैब है, कंप्यूटर लैब है, इंग्लिश लैंग्वेज का लैब है। इसके साथ साथ लाइब्रेरी भी आपको मिल जाता है, तो जो भी बुक्स और किताब वगैरह आपको इशू कराने हैं वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। गर्ल्स एंड बॉयज़ का कॉमन रूम्स आपको मिलेंगे इसमें, ठीक है। और उसके अलावा जो भी चीज़ें हैं, बेसिक फैसिलिटी तो हर एक कॉलेज में होता ही है, ठीक है। फायर प्रूफ बिल्डिंग, वाशरूम, ये सारी चीज़, लिमिटेड स्ट्रेंथ का क्लासरूम है, तो ये सब कुछ तो आपको मिल ही जाता है। पढ़ाने का तरीका बहुत ही बेस्ट आपको मिलने वाला है इसमें। डेली क्लासेस लगेंगे 5 घंटे के लिए। पढ़ाई के साथ साथ जो है आपको pathology लैब में, हॉस्पिटल में विजिटिंग होंगी, ठीक है। 45% प्रैक्टिकल लर्निंग आपको जो है दिया जाएगा। साथ एक्सपीरियंस जो पैथोलॉजिस्ट डॉक्टर होते हैं, ठीक है, तो वो समय समय पर सेमिनार लेंगे आपके। और हिंदी और इंग्लिश माध्यम दोनों माध्यम पर जो है आपको एक्सप्लेन करने को यहाँ पर जो है देखने को मिल जाएगा, ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके। इसके अलावा प्रैक्टिकल नॉलेज पर जो है ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, ताकि आपका जो काम जब आप करेंगे तो प्रैक्टिकली वो काम ही आपके जो आएगा। तो जो प्रैक्टिकल होता है उस पर अगर आप फोकस करेंगे तो जब आप लेबोरेटरीज में जाएंगे जॉब करने के लिए तो वहाँ पर वही चीज़ जो है आपके काम आने वाला है। लास्ट 6 मंथ में जो है आपको pathology और हॉस्पिटल में ट्रेनिंग जो है दिया जाएगा।
तो ये सारी चीज़ें हैं। और प्लेसमेंट की अगर हम बात करें तो प्लेसमेंट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है। अगर कॉलेज आपको प्लेसमेंट दे रहा है और जितने भी हॉस्पिटल और कॉलेजेस जितने भी बड़े बड़े लैब हैं उनसे इनका टाई अप है, जहां पर आपको आसानी से प्लेसमेंट दिया जाएगा। और इनका खुद का pathology लैब भी है, वहां पर भी आपको ट्रेनिंग दे करके वहां पर जॉब के प्लेसमेंट की सुविधा दिया जाता है। तो 30 से ज़्यादा हॉस्पिटल और pathology लैब हैं जो एनजीओ के द्वारा टाई अप हैं और एग्रीमेंट भी हैं, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आपको जो है इंटरव्यू की सुविधा भी यहाँ पर दिया जाएगा, जिसके माध्यम से आप किसी भी कॉलेज या हॉस्पिटल में या लेबोरेटरीज़ में अगर कोई वैकेंसी आता है तो वहाँ पर आपको इंटरव्यू के लिए यहाँ से भेजा जाएगा। तो ये बहुत अच्छी फैसिलिटी है जो आपको मिलने वाला है। उसके अलावा नौकरी पाने के लिए इंटरव्यू का ट्रेनिंग जो है वो आपको मैंने बता दिया। डॉक्टर लाल pathology, SRL और अनस pathology और कॉलेज की खुद की एक pathology है। तो ये बड़ी बड़ी जो pathology लैब हैं वहाँ पर भी आपको जॉब के प्लेसमेंट दिया जाएगा। तो और ख़ुद का pathology लैब अगर क्लिनिक खोलना चाहते हैं तो उसमें भी ये आपको हेल्प करेंगे ताकि आपको मदद हो सके। जब भी आप कोई भी pathology लैब खोलना चाहता है अच्छी पढ़ाई करने के बाद, तो उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, चाहे वो डॉक्यूमेंटेशन को लेकर के हो, चाहे सेटअप को लेकर के हो। तो ये सारा जो है आपको हेल्प करके देगा कि किस तरीके से आप सेटअप कर सकते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स, NOC किस तरीके से लेना है, गवर्नमेंट से किस तरीके से आपको प्राप्त हो सकता है, तो वो सारा चीज़ आपको यहाँ से हेल्प मिल जाएगा। तो बहुत अच्छी बात है ये, ठीक है। तो ये आपको सारा चीज़ यहाँ पर जो है देखने को मिल जाएगा। और फीस की अगर हम बात करें तो फीस के बारे में आपको बता चुका हूँ। तो एडमिशन के टाइम पर जो भी फ़ीस यहाँ पर डिसाइड होगा वो एडमिशन का फ़ीस आपका फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर लिख कर के दिया जाएगा आपको, बाकायदा आपको रसीद भी मिलेगा, उसका पक्का रसीद जो आपके लिए एक प्रूफ होगा। और जो एक बार लिख कर दे दिया गया है कि इतना आपको फ़ीस लगेगा वही फ़ीस है, इसके अलावा कोई भी अदर फीस यहाँ से नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो और सभी चीज़ों के लिए आपको रसीद भी मिल जाएगा और आपसे कभी भी एग्ज़ाम के नाम पर या प्रैक्टिकल के नाम पर किसी भी अन्य चीज़ों के नाम पर अलग से जो है कॉलेज दूसरे कॉलेजों की तरह यहाँ पर वसूली नहीं किया जाएगा। मतलब कि जो भी कॉलेज का एक स्टेटस है वो वेल मेंटेन है, तो इस पर आप ट्रस्ट कीजिए और एक बार विजिट ज़रूर कीजिए अगर आप यूपी से हैं। तो इससे जो है एटलीस्ट ये निकल कर के आता है सामने कि जो पॉइंट्स मैंने आपको पहले बताया था कि कॉलेज को मान्यता प्राप्त है वो इम्पोर्टेंट है, कैंपस बहुत ही बढ़िया है और ये एक कॉलेज है, इंस्टीट्यूट नहीं है, ठीक है। तो सरकारी नियमों के अनुसार भी ये चलता है और पालन करता है उनका। कॉलेज के सभी जो भी आपके पढ़ाई होंगे और उनका प्रैक्टिकल का जो भी इंस्ट्रूमेंट होता है वो सारा कुछ यहाँ पर आपको मिल जाता है। और पढ़ाई के मामले में ये कॉलेज बेस्ट है और प्रैक्टिकल नॉलेज के मामले में भी बेस्ट है। और कोर्स को पूरा करने के बाद जो प्लेसमेंट नौकरी का होता है तो वो भी बहुत एक इम्पोर्टेंट अहम किसी भी स्टूडेंट के करियर को लेकर के होता है, तो वो भी यहाँ पर आपको मिल जाता है कोर्स पूरा होने के बाद, ठीक है। तो फ़ीस के नाम पर जो है बार बार आपसे कोई भी पैसे वसूल नहीं किया जाएगा। और इसके लिए जो DMLT और CMS&ED के लिए जो इंटरेस्टेड हैं स्टूडेंट, उनके लिए बेस्ट कॉलेज मैं आप लोगों को सजेस्ट कर रहा हूँ। तो एक बार कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले आप विजिट ज़रूर कीजिएगा, एक बार जाइए कैंपस में, वहाँ की फैकल्टी से आप लोग बातचीत कीजिए और किस तरीके का माहौल आपको वहाँ पर मिलता है आप ज़रूर मेरे को कमेंट्स करके बताइएगा। और पूरा आपको डिटेल जानकारी जो वेबसाइट का लिंक मैं आपको दे रहा हूँ और डिटेल आपको मिल जाएगा, वहाँ पर सारा कॉन्टैक्ट लिस्ट मिल जाएगा, सारा जानकारी आप पूछ सकते हैं, फ़ोन करके मैसेज करके आप जानकारी ले सकते हैं, आपको पूरी मदद की जाएगी और सारी जानकारी आपको दी जाएगी। तो आप ज़रूर एक बार विजिट कीजिए और बात कीजिए, ताकि जितने भी लोग हैं यूपी से एक बार ज़रूर आप कॉलेज विजिट करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और एडमिशन लीजिए, पढ़ाई कीजिए, अपना करियर जो है बनाइए और अपना बेस्ट दीजिए, ताकि आप अभी जब आने वाले समय में और भी स्कोप है DMLT का और बाकी चीज़ों का भी, क्योंकि आप समय देख रहे हैं तो और आने वाले समय में वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा आएंगे।
जैसे हम वेबसाइट पर विजिट करते हैं, ये आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और तो यहाँ पर जा कर के आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको सारा डिटेल आपको मिल जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पूरा डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको वेबसाइट में जानकारी दी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर अलग अलग ऑप्शन है, गैलरी का अबाउट अस, फैकल्टी, उसके बाद कोर्स है, स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन है, ठीक, एडमिशन है। तो ये सारा कुछ जानकारी आपको यहाँ पर वेबसाइट पर इनके कॉलेज का पूरा डिटेल में ये मिल जाएगा आपको। तो यहाँ जा कर के आप डिटेल में देख सकते हैं। और ये पूरा सक्सेस स्टोरी है, कोर्स कितने हो रहे हैं उनके बारे में, हैप्पी स्टूडेंट और 3 साल का एक्सपीरियंस, ये सारा चीज़ जो है इसमें इंक्लूडेड है। और ये आपके कोर्सेस हैं जो कॉलेज के द्वारा कराया जाता है, तो ये आप डिटेल में आप इन पर भी क्लिक करके जानकारी ले सकते हैं। और लास्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको डिटेल में जानकारी दिया हुआ है और इनसे आप संपर्क यहाँ से कर सकते हैं। तो उसके बाद जो है आप पूरा ऊपर जाएंगे टॉप पर, तो यहाँ पर अबाउट सेक्शन पे जा कर के भी यहाँ पर फैकल्टी के बारे में आप डिटेल में देख सकते हैं। जैसे ही आप फैकल्टी पे क्लिक करेंगे, कोर्स है तो कोर्स पे क्लिक करेंगे तो कोर्स सेक्शन पे जा सकते हैं आप। तो अबाउट अस पे जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर आपको स्टाफ के बारे में डिटेल में जानकारी यहाँ पर मिल जाएगा, तो आप ये देख सकते हैं। उसके बाद कैंपस का पूरा डिटेल में यहाँ पर पिक्चर्स भी हैं, ये भी आप डिटेल देख सकते हैं। तो ये सारा कुछ यहाँ पर दे करके रखा हुआ है, तो विजिट ज़रूर कीजिएगा एक बार वेबसाइट और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं सारी जानकारी। और कोर्स पे क्लिक करेंगे तो आपको कोर्स का डिटेल भी यहाँ पर आसानी से मिल जाएगा। तो इस तरीके से जैसे ही आप कोर्स पर लेटेस्ट अपडेट यहाँ से और कॉन्टैक्ट अस रजिस्टर के लिए यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। तो ये जल्दी जल्दी हम बता देते हैं कोर्सेस यहाँ पर आपको ये अवेलेबल जो हैं यहाँ पर दिया हुआ है। ये सारा डिटेल जानकारी आपको, जैसे कि diploma in medical laboratory technology है तो उसके बारे में भी यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, तो ये सारा जानकारी जो है आपको वेबसाइट में आसानी से मिल जाता है। तो इस तरीके से आप ये चेक कर सकते हैं, पूरे कोर्सेस के बारे में डिटेल में यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ वेबसाइट है, लिंक आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर रजिस्टर्ड now है तो यहाँ पर रजिस्टर्ड now पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ये व्हाट्सअप का आइकॉन भी बना हुआ आ रहा है, उससे आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं। इस तरीके से यहाँ name, date of birth, email, phone, state आपको और पोस्ट कोड डाल करके और ये सारा चीज़, कोर्स आपको कौन सा है और ये सारा कुछ करके आप रजिस्टर्ड कर सकते हैं। तो और पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये सारा फैसिलिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है।